स्वागत है आपका India News डिजिटल में। मैं हूं आपके साथ रजत राकेश टंडन और हमारे मैनेजिंग एडिटर राणा यशवंत जी हमारे साथ हैं। बहुत स्वागत है सर आपका। सर, एक चीज जिस पर हम शाम को भी चर्चा कर रहे थे और लगातार आप आज देखिए, आज नवरात्र का नौवां दिन है यानी नौमी। अमित शाह जी वैष्णो देवी में, राजनाथ जी बद्रीनाथ केदारनाथ जा रहे हैं, योगी आदित्यनाथ पूरा जुलूस निकल रहा है नौमी का, प्रधानमंत्री कल कुल्लू में होंगे। यानी आप देखिए जो बड़े चेहरे हैं सरकार के, वो कहीं ना कहीं उस जगह पे हैं जो सिद्ध भी है और प्रसिद्ध भी है। मैसेजिंग क्या है और जो शब्द निकला, चाहे वो अयोध्या हो, काशी कॉरिडोर हो या फिर महाकाल कॉरिडोर हो, Sanskritik Rashtravaad ये वो हथियार है जहां वोट मांगने की कोई जरूरत नहीं, ये वो चीज है जहां वोट की कोई जरूरत नहीं, कोई अपील नहीं, लेकिन ये एक ऐसा तंत्र है जिससे संस्कार के जरिए आप लोगों से, मतदाता से, देश की जनता से जुड़ते हैं और भावनात्मक लगाव आपसे हो जाता है। राणा साहब।
देखिए, जिसका जिक्र आपने किया है, जिसको आपने कहा कि Sanskritik Rashtravaad है, वो Sanskritik Rashtravaad बीजेपी और संघ के बुनियादी सिद्धांतों में से एक है।
हम्म,
इसको समझना इसलिए लिहाज से जरूरी है कि Sanskritik Rashtravaad क्यों है और क्या है। अगर हम इसको समझते हैं तो बीजेपी और संघ दोनों की राजनीति, रणनीति को समझना आसान हो जाएगा।
हाँ, ठीक है।
यह माना जाता है कि भारत एक गौरवशाली परंपरा का देश रहा है, यहाँ की संस्कृति, यहाँ का इतिहास उपलब्धियों से भरा हुआ है, लेकिन गुलामी का शासन इतना ज़्यादा और लंबा रहा कि उस दौरान भारत को एक दलित, दमित, शोषित देश के तौर पर खड़ा किया गया और अंग्रेज़ों ने कहा कि यह तो मदारियों, जादूगरों का देश है और उसके पहले जो एक संपन्न देश था उसको लूटा गया, खसोटा गया और धीरे-धीरे एक देश कमज़ोर वतन के रूप में खड़ा हुआ।
हाँ, ठीक है।
संघ और बीजेपी की राय ये है कि जो आपकी संस्कृति है, जो आपकी विरासत है, जो आपकी परंपरा है, जो आपका इतिहास है, वह गौरवशाली है। इसीलिए दीपावली को आप बड़े तौर पर मनाते हैं। दशहरा में प्रधानमंत्री कुल्लू जा रहे हैं तो कुल्लू में दशहरा बहुत प्रसिद्ध है और कुल्लू के दशहरे में शामिल होकर के यह संकेत और संदेश दोनों दिया जा सकता है कि यह हमारी परंपरा का हिस्सा है, इससे हमारी पहचान है, यह हमारा वजूद अस्तित्व है।
हाँ,
जब आप अपनी पहचान से अपने को जोड़ते हो और पहचान को गौरवशाली बनाते हो और उसके साथ जो उसकी उपलब्धियां जुड़ी हुई हैं सबको जोड़ करके आप अपनी सनातन परंपरा को जब देखने की कोशिश करते हो या उसको परिभाषित करते हो, दुनिया में स्थापित करते हो, तो आपको लगता है कि नहीं, यह एक बड़ा देश है, यह गहरी परंपराओं का है, इसका ज्ञान, विज्ञान, दर्शन जो है वो दुनिया के बाकी देशों से बहुत आगे है।
हाँ, सर मान गया आपकी बात। अब इसका राजनीतिक प्रश्न पे आ जाते हैं।
यही बीजेपी। आइए,
चौदह में कांग्रेस पार्टी यूपीए चुनाव हारी। एंटनी साहब बहुत वरिष्ठ नेता थे, उनको कहा गया कि साहब आप एक कमेटी बनाइए, बताइए हार के कारण क्या। उसमें आठ दस कारण थे। प्रमुख कारण यह था जो एंटनी साहब ने लिखा कांग्रेस पार्टी के लिए कि ये anti Hindu image Congress party की बन गई, हिंदू मतदाता आपको वोट करना नहीं चाहता। वाई रख दी गई फाइल। लेकिन उसके बाद से आप चाहे कोई भी विधानसभा का चुनाव हो, आप उसको देखेंगे जब, तो rahul gandhi ने मंदिर जाना शुरू किया। उसके पहले भी जाते थे, बहुत कम जाते थे, लेकिन उसके बाद भी जिस जगह वो जाते थे, मंदिर में दर्शन करते थे, बाहर आते थे, तो वो एक सॉफ्ट हिंदुत्व का मैसेज देने की कोशिश करी। वो कैरी फॉरवर्ड आया। आप राजस्थान के भी चुनाव में देखिए, वो हर मंदिर में गए। उत्तर प्रदेश में जब उन्होंने खाट सभा का प्रोग्राम दिया, जितने बड़े मंदिर आए सब जगह वोट नहीं मिले। ऐसा क्यों?
इसका कारण है, कारण रजत ये है कि बीजेपी जब narendra modi के साथ आई, narendra modi एक तो एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर कांग्रेस का था, उस दौरान थे, बहुत सारे मसले थे, घपले थे, घोटाले थे, भ्रष्टाचार था, महंगाई थी, यह सब कुछ था।
हाँ
लेकिन narendra modi को खड़ा इसलिए किया गया कि वो हिंदू नेता के तौर पर खड़ा हो रहे हैं। उनके पास कोई बोझ नहीं था कि अगर मैं यहाँ जा रहा हूँ तो दूसरे या तीसरे लोग क्या सोचेंगे। उनके पास एक साफ मैसेज था या उनका सिद्धांत जो है साफ है। बीजेपी संघ के साथ कोई फिलोसॉफिकल कॉम्प्लिकेशन नहीं है कि मैं अगर मंदिर जा रहा हूं, मैं मठ जा रहा हूं, मैं किसी पुजारी से मिल रहा हूं, किसी संत महात्मा के पैरों में गिर रहा हूं, तो किसी दूसरे समुदाय के लोगों को दिक्कत होगी, मुझे वोट मांगने में परेशानी हो सकती है, ये नहीं है।
हाँ।
तो वो सीधा जाते हैं, वो पशुपतिनाथ तक जाते हैं, वो सोमनाथ जाते हैं, वो विश्वनाथ जाते हैं और अभी वो महाकाल भी जाएंगे। तो त्रिपुंड लेकर के, रामनामी पहन करके जब narendra modi लोगों के बीच में आते हैं तो लोगों में एक मैसेज देते हैं कि दरअसल यहाँ बैठ करके हमने अगर पूजा पाठ किया है, हमने वो संस्कार किए हैं और हमने अगर बतौर हिंदू आपके सामने खड़ा होकर के शासन करने या व्यवस्था को चलाने की कोशिश की है।
लेकिन सर ये सर्टिफिकेट कैसे आ रहा? मैं ये समझना चाह रहा हूं।
मैं, मैं अब आता हूं ना,
काशी विश्वनाथ, अयोध्या, आप कोई भी मंदिर निकालिए, जब चुनाव होता है तो उस राज्य के जितने बड़े लीडर होते हैं वो सब जाते हैं वहां। त्रिपुंड भी होता है, वही माला होती है, वही वेशभूषा होती है, वही जय श्री राम वाला गमछा भी होता है जब आदमी बाहर निकलता है। लेकिन आप उसको आस्था के लिए कहिए तो वो बराबर है भाई, कोई भी व्यक्ति जा सकता है, कोई भी राजनेता किसी भी दल का छोटा बड़ा नेता जा सकता है। लेकिन जो उसकी मारक क्षमता होती है वो बीजेपी को ही मिलती है। किसी भी अन्य राजनीतिक दल को वो मारक क्षमता उस जगह से नहीं मिलती।
दो बातें रजत में बताऊं, बहुत साधारण तरीके से आप समझिए।
हाँ।
एक, वोट क्यों मिलता है? क्योंकि पब्लिक की राय बनती है, किसी और वजह से नहीं।
हम्म।
जनता वोट देती है। जनता अगर आपको वोट ज्यादा दे रही है, मुझे कम दे रही है, मतलब जनता के बीच में किसी खास मुद्दे को लेकर के आपके बारे में राय अच्छी है, इसमें कोई दो राय नहीं।
हाँ।
जनता के बीच में राय कैसे तैयार होती है? परसेप्शन के आधार पर, काम करने के आधार पर, नीतियों के आधार पर, और जो विपक्षी है उसके खिलाफ या उसको काटने के आधार पर। तो बीजेपी जब सामने आती है, जैसे आप मंदिर में गए, मंदिर में आपके पास तीन लोग खड़े हैं, तीनों महंत की तरह आपको दिख रहे हैं, लेकिन जैसे ही आपको पता चलता है कि ये पुजारी हैं तो आपका लगाव उनसे ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि आपको लगता है कि वहाँ जो देवता स्थापित हैं, ये गर्भगृह है, तो उसमें देवता और पुजारी के बीच में एक संबंध है, जो मेरे दिमाग में लगता है कि देवता की पूजा वही करते हैं तो पुजारी से ही प्रसाद लो, पुजारी से ही फल लो, बेहतर यही है।
हाँ। हाँ।
यह संबंध की स्थापना जो है वो ऐसा नहीं है कि बाकी लोग भी आए तो कोई गलत हो जाएगा, लेकिन मेरे दिमाग में, मेरे संस्कार में ये परसेप्शन, में परसेप्शन बिल्डिंग कैसे होती है, राय कैसे, राय शुमारी से पहले राय तो तैयार हो, तो राय तैयार करने के लिए जो चीजें आप करते रहते हैं उसके आधार पर ही चीजें राय तैयार होती है। बीजेपी संघ ने शुरू से तीन आधार पर अपनी राजनीति की है। पहला ये है कि भारत जो है वो हिंदुओं का देश है। भारत के भीतर राजनीति करने वाले लोगों ने जो नीतियां बनाई, जिस रास्ते पर उन्होंने सत्ता को हथियाया या सत्ता तक पहुंचने का रास्ता अख्तियार किया, वो दरअसल हिंदुओं को दरकिनार करके दूसरों को खुश करने के, के, के कारण है। तो यह जो परसेप्शन बिल्डिंग हुआ, Modi के आने के बाद इस परसेप्शन ने और जोर पकड़ा, लोगों के बीच में राय बन गई कि हाँ।
सर यही रोकूंगा, अभी शाम को इसी पे भी डिबेट चल रही है।
बिल्कुल आइए,
पवन सिन्हा जी हमारे साथ, उन्होंने कहा ये 24 में, माफ करिएगा 14 में narendra modi या आरएसएस ने नहीं किया, 2012-13 से ही लोग अपने हीरो की तलाश करना शुरू कर दिए और उस हीरो की भूमिका में उनको narendra modi नजर आ गए। तो जो मेजॉरिटी पब्लिक थी वो कहीं ना कहीं दबी हुई थी। पवन जी ने कहा, कहा वो 2012-13 से तलाश कर रही थी अपने चेहरे को और इस चेहरे में उसने सब कुछ पा लिया।
मुझे आप ये बताइए, ये यहाँ मैं फिर कहूंगा कि जब तक आप परसेप्शन बिल्डिंग प्रोसेस को नहीं समझते हैं, जब तक आप राय बनने के प्रोसेस को नहीं समझते हैं, तब तक किसी आदमी से एक जुड़ाव को भी नहीं समझ पाएंगे।
हाँ।
narendra modi बीजेपी के वैसे नेता थे जिस तरह के नेता उस समय तीन चार थे। उस समय गडकरी साहब भी हो सकते थे, उस समय अरुण जेटली भी हो सकते थे, उस समय राजनाथ सिंह भी हो सकते थे, उस समय Modi जी भी थे।
हाँ।
लेकिन Modi जी के बारे में जनता की राय बाकी लोगों से बेहतर थी कि Modi को ही लाया जाए और Modi को वोट दिया जाए। क्यों? क्योंकि Modi ने उससे पहले बतौर प्रधानमंत्री या हिंदुत्व के नेता के तौर पर काम करना शुरू कर दिया था। चार पांच वर्षों से काम चल रहा था। उनके सारे बयान देखिए, उनके सारे अभियान देखिए, उनके दौरे देखिए, सरकार मनमोहन सिंह सरकार के खिलाफ उनके बयान देखिए और जिन जिन मीडिया घरानों के आयोजन में बैठे वहां उनके काउंटर क्वेश्चंस देखिए।
ठीक है, मान गया मैं इस बात को सर।
तो पर
लेकिन जब आप घर में बैठा एक व्यक्ति, एक व्यक्ति मान लीजिए Modi जी हैं, वो जाते हैं दर्शन करते हैं, बाहर चले आते हैं, आप कह रहे हैं स्वाभाविक लगता है, बहुत नेचुरल लगता है। लेकिन सर rahul gandhi तो मानसरोवर तक गए, पूरी यात्रा उन्होंने करी, बद्रीनाथ केदारनाथ वो पैदल चल के जाते हैं, जहाज का सहारा नहीं लेते। दोनों चीजें सर, देखिए आप आस्था में भी अगर सर्टिफिकेट का बंटवारा होगा तो कैसे बंटवारा आप करेंगे? आप जहाज से जा रहे हैं, दर्शन कर रहे हैं, वापस आ जा रहे हैं। एक आदमी पैदल चल के जा रहा है, पैदल उतर के आ रहा है, लेकिन वोट उसको नहीं मिल रहा।
रजत, मैं फिर से कहता हूं, अब अब मैं दो तीन उदाहरण रखना चाहूंगा ताकि हमारे दर्शकों को भी बहुत हद तक साफ हो।
हाँ,
हम जब अपने बारे में राय बनाते हैं तो हम अपने विरोधी को भी उतना ही समझते हैं जितना अपनी योजना को समझते हैं। विरोधी को काटना भी हमारा एक फर्ज काम है आगे बढ़ने के लिए, लोगों के बीच में अपनी राय जैसा मैं चाहता हूं स्थापित करने के लिए।
हाँ,
जब आप जाते हैं लोगों के बीच में, कहते हैं कि यही सरकार है जो राम सेतु को तोड़ने के लिए सुप्रीम कोर्ट में जाके एफिडेविट दाखिल की थी, तो लोगों के बीच में एक राय अलग जाती है। ये वही सरकार है जिसने राम मंदिर नहीं बनने देने के लिए पूरी ताकत लगा दी, तो लोगों की राय बदलती है। ये वही सरकार है जिसने ये तय कर दिया कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो यथास्थिति रही है देश में, चाहे काशी की हो मथुरा की हो, नहीं बदलेगी, जैसा है वैसा ही रहेगा।
हाँ,
इसका मतलब ये कि अयोध्या के बाद काशी, मथुरा और बाकी जगहों पर जिस तरीके से तोड़ करके मंदिरों को मस्जिद खड़ा किया गया या हिंदुओं का मानमर्दन किया गया, वो वैसा ही रहना चाहिए, इतिहास को भी वैसे ही खड़ा रहना चाहिए। इसी पक्ष में पार्टी है, इसलिए आप उनके बारे में सोचिए। जब आप इस तरह के काउंटर क्वेश्चंस करने लगते हैं और आप राय तैयार, इससे राय तैयार होती है।
मतलब आपका कहना है कि जो एक परसेप्शन बिल्डिंग प्रोसेस था वो मंदिर जाने से नहीं बनेगा, वो आपका परसेप्शन पहले से खराब है।
आप जिस नहीं, आप, आप जिस प्लेटफॉर्म पे, जिस प्रेमाइस में खड़ा होकर के अपनी इमेज गढ़ रहे हैं, दरअसल प्रेमाइस ही हमने हाईजैक कर ली, तो आप खड़ा ही नहीं सकते हैं।
हाँ,
जब जमीन ही मैंने आपको नहीं दी, और जमीन नहीं देने की जो रणनीति संघ की बीजेपी की रही है बहुत मजबूत रही है, सधी रही है, और उसको आप शुरू से देखें। नहीं तो
लेकिन rahul gandhi सर, इस पे मैं आऊंगा। rahul gandhi कहते हैं कि साहब ये जो मामला है ये पर्सनल मामला है। कैलाश मानसरोवर वो गए, उन्होंने कहा मैंने कोई वीडियो नहीं डाला, आप बता दीजिए एक वीडियो डाला।
है।
कहा मैं कैमरे लेके नहीं जाता हूं कि कैमरे मुझे फॉलो करें, मैंने एक भी वीडियो नहीं डाला कैलाश मानसरोवर, मुझे नहीं डालना था, जो मेरी आस्था थी मैंने वो आस्था का काम किया।
देखो, जब आदमी समाज में होता है, हम लोग नागरिक हैं तो हमारे तीन दायरे हैं।
हम्म।
एक दायरा परिवार का होता है, एक दायरा समाज का होता है, एक दायरा हमारा देश का होता है। हमारा जीवन जो है वो टुकड़ों में नहीं है। तो फर्ज कर लीजिए कि ममता बनर्जी ने एक यात्रा रोकी, नवरात्रों की यात्रा को रोकी, और ममता बनर्जी ने एक दूसरे समुदाय की यात्रा को इजाजत दी।
हाँ।
वहां क्या टकराव है? वहां टकराव जो है वो महत्व देने का है।
हाँ।
वहां टकराव समाज में दो पक्षों के बीच में किसको अहमियत देना है और किसको अहमियत नहीं देना है, यह निर्णय लेने का है। इसके आधार पर जिसको आप हाशिए पर डाल रहे हैं, जिसका हक आप नहीं दे रहे हैं, उसके भीतर एक राय तैयार होगी।
हाँ।
वह राय जो है वो आपके हक में नहीं होगी।
लेकिन चुनाव के समय राणा सर, आप चुनाव याद कर लीजिए।
तो अब, अब ममता जी कहे कि भैया तो निजी मामला है, निजी मामला धर्म नहीं,
हाँ ममता, नहीं नहीं नहीं, चुनाव के समय राणा सर, चुनाव आप याद कर लीजिए, जब उन्होंने बैठ के शक्ति का पाठ पढ़ना शुरू किया था भरे मंच से, तो उन्होंने ही बता दिया था कि हमको आप कोई कमजोर हिंदू मत समझिए, और ललकार के उस पाठ का उन्होंने वर्णन किया था। वो भी बनर्जी हैं।
नहीं, हिंदू होने में कोई गुरेज नहीं।
हाँ।
ममता जी ने काम अपने राज्य में हर आदमी शासन में बने रहने के लिए, सत्ता में बने रहने के लिए तरह तरह के फैसले निर्णय करता है। उसको उस समय लगता है कि ठीक ही हो रहा होगा।
हाँ।
कांग्रेस ने पिछले 50-60 साल में जो भी सोचा होगा उसको लगता होता होगा कि ठीक ही चल रहा है क्योंकि सत्ता आ रही है।
ठीक,
लेकिन जब सत्ता बदलती है, जिन कारणों से बदलती है, उन कारणों को आपने बहुत लंबे समय से धकियाया हुआ है, दबाया हुआ है, और उस दबे हुए धकियाए हुए कारणों के पीछे एक बड़े समुदाय की घुटन है, उसका, उसके भीतर एक असंतोष है, और वो फिर आपकी सत्ता को पलट करके एक नई व्यवस्था खड़ा कर देती है।
हाँ।
लोकतंत्र यही है। तो आज मान लो जो सरकार है, उस सरकार के भीतर अगर लोगों का विश्वास है तो उसके दो तीन कारण हैं।
हाँ।
अभी इससे पहले कभी अयोध्या के मंदिर के बन जाने में, या काशी कॉरिडोर के बन जाने में, या महाकाल कॉरिडोर के बन जाने में किसी सरकार में इस तरह का हौसला हो ही नहीं सकता है, क्योंकि उसको लगता है कि 20% जो वोट हमारा है वो गड़बड़ हो जाएगा। लेकिन यहाँ उस 20% की सोचे बगैर आप जिससे आपने बात शुरू की Sanskritik Rashtravaad, उस पर आप चल रहे हैं।
हाँ।
उनको पता है कि हिंदू, हिंदुत्व, हिंदू परंपरा और सनातन, यह जो है हमारी बुनियाद है, हमारी पहचान है, और जब तक यह गौरवशाली नहीं है, दुनिया में स्थापित नहीं है, इसकी उपलब्धियां स्थापित नहीं है, इसकी परंपरा, इसका गौरव स्थापित नहीं है, तब तक हमारा काम अधूरा है, और अधूरे काम को पूरा करने का जो जिम्मा है वो हमारे पास है।
हम्म।
वो चल रहे हैं, वो एक राह है, उनके पास कोई दूसरा तीसरा विकल्प नहीं है।
हाँ। विकल्प नहीं।
लेकिन बाकी लोगों के साथ ये है, तो प्रेमाइस खींच लेना बहुत आसान है बीजेपी के लिए हिंदुत्व वाला। नहीं तो एक छोटी सी बात रजत मैं बताना चाहूंगा। 1948 में चुनाव बाई इलेक्शंस हुए, आज़ादी होने के बाद कुछ बाई इलेक्शंस हुए, उसमें अयोध्या का भी चुनाव था।
अयोध्या के चुनाव में आचार्य नरेंद्र देव बहुत बड़े समाजवादी नेता और बाबा राघव दास, वो बीआरडी हॉस्पिटल जी, बाबा राघव दास को कांग्रेस ने खड़ा किया।
हाँ।
बहुत ढूंढ ढांड करके गोविंद बल्लभ पंत को मुख्यमंत्री हुआ करते थे और ढूंढ ढांड करके बाबा राघव दास को लेकर के आए। नेहरू जिस हक में रहते थे कि जो काबिल लोग हैं, जिनके बारे में राय अच्छी है, जो देश के बारे में बेहतर सोचते हैं, उनको लोकसभा में पहुंचना चाहिए।
हाँ।
नरेंद्र देव के हारने की कोई सूरत दिखती नहीं थी, लेकिन गोविंद बल्लभ पंत अयोध्या की जमीन पे खड़ा होकर क्या कहा उन्होंने कि ये नास्तिक आदमी है, राम के शहर में राम को नहीं मानने वाले आदमी को अगर आप वोट देते हैं तो आपकी राम, आप राम की मर्यादा का अपमान करते हैं, आप राम का अपमान करते हैं।
ठीक है,
पहली बार राम के नाम पर वोट अगर अयोध्या में किसी ने मांगा तो कांग्रेस ने मांगा था और आचार्य नरेंद्र देव जैसा बड़ा समाजवादी नेता हार गया था और बाबा राघव दास जीत गए थे। तो अब ये समझिए कि जिस राजनीति को कांग्रेस ने शुरू किया उसको धीरे से बीजेपी ने आहिस्ता ले लिया और लेने के बाद आज बीजेपी का हक है उस पर, क्योंकि वो उस तक राजनीति करती है, उसकी फिलॉसफी वही है।
उसको धीरे धीरे से ले लिया। हाँ ठीक है, उसको एक, एक आप कह सकते हैं, आपने कहा प्रीमाइस ले लिया। ठीक है, बहुत शुक्रिया। तो कोशिश यही थी हमारी कि समझे कि मंदिर भी वही है, पुजारी भी वही है, जहां अभिषेक हो रहा है वो दूध और जल भी वही है, फूल माला भी वही है, रुद्राक्ष भी वही है, त्रिपुंड भी वही है, गमछा भी वही है, लेकिन rahul gandhi जब मंदिर जाते हैं तो वोट क्यों नहीं मिलता है? आप देखते रहिए India News डिजिटल। शुक्रिया।